हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं फ्लिपकार्ट के fieldx app के ऑप्शंस के बारे में, इसमें क्या क्या चीज़ें दी हुई होती है, कैसे इसे यूज़ करना है और कैसे इससे डिलीवरी करनी है। तो मैं आपको सबसे पहले ये जो हमारे सामने पेज खुला हुआ है इसके बारे में बताता हूँ, फिर आपको एक डिलीवरी के बारे में बताऊँगा ये कैसे करना है, फिर इसके जितने भी ऑप्शंस होते हैं, जैसे कोई हेल्प लेना है आपको या फिर आपको पेमेंट कैलकुलेट करनी है या फिर देखना है कैसे पेमेंट लिया, वो सारी चीज़ें कैसे इसमें चेक करेंगे, वो सारी चीज़ों के ऊपर आज हम बात करने वाले हैं। यहाँ पे आप पेज में देख सकते हैं, आप खुला हुआ है, रन शीट एक आपको दी हुई है, वहाँ पे अड़सठ शिपमेंट है, सड़सठ पेंडिंग है, एक कंप्लीट कर लिया हमने, ठीक है। जिसमें से यहाँ देखिए लिखा हुआ है एक रिप्लेसमेंट है और टोटल सड़सठ ऑर्डर है। यहाँ पे कैश भी आपको दिखाएगा कि आपने कितना कलेक्ट किया, जैसे वहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं वन सिक्सटी थ्री अब तक कलेक्ट हुआ है। इसके बाद हम जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे ऊपर सेम वही चीज़ आपको याद दिलाने के लिए लिखा हुआ आएगा कि भैया पेंडिंग कितना है और कंप्लीट कितना है। इसके नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है शिपमेंट तिरसठ और प्रियोरिटी शिपमेंट, मतलब अगर कोई ज़रूरी शिपमेंट होगा ना तो इसमें आपको शो करेगा, लेकिन यहाँ पे कोई भी अभी शो नहीं कर रहा है। उसी के ठीक नीचे आपको कस्टमर के नाम लिखे हुए आएंगे और एड्रेस सबका यहाँ पे लिखा हुआ होगा। आप यहाँ पे सर्च का ऑप्शन जो ऊपर साइड में, इस पर भी क्लिक करके और सर्च कर सकते हो। आप जैसे ही किसी कस्टमर का नाम सर्च करोगे तो आपको उसका पूरा डाटा खुल जाएगा अगले पेज में शिपमेंट का। यहाँ देखिए कस्टमर का नाम, एड्रेस, कॉल करने का ऑप्शन और डायरेक्शन के लिए यहाँ पे दिया हुआ है, और इसी के साथ में यहाँ पे स्कैनिंग का ऑप्शन है और यहाँ बताया भी गया है कि आपको कितना यहाँ से पेमेंट लेना है। दोनों ऑर्डर पे आर एस कितना लिखा रहा है, जीरो। तो चलिए इन दोनों को स्कैन करते हैं। जैसे ही आप स्कैन के ऊपर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे शिपमेंट स्कैन करने का ऑप्शन आ जाएगा। सबसे पहले पहले वाले बॉक्स को हम यहाँ पे स्कैन कर लेंगे। स्कैन करने के बाद देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा स्कैन सक्सेसफुली। फिर दूसरा वाला स्कैन करने के लिए आपका देगा ऑप्शन अपने आप ही। दूसरा वाला ऑर्डर भी यहाँ पे हमें स्कैन कर लेना है। स्कैन करने के यहाँ पे स्कैन सक्सेसफुल सक्सेसफुल लिखा हुआ आ जाएगा। अगर सक्सेसफुल नहीं होता है तो आपको यहाँ पे एंटर मैनुअली का ऑप्शन भी आता है, लेकिन यहाँ पे दोनों के दोनों हो चुके हैं इसीलिए टू बाई टू दिखा दिया है। तो यहाँ पे बैक के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे शिपमेंट के ऊपर वापस शिपमेंट वाले पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे दोनों के दोनों ऑर्डर स्कैन दिखा रहे हैं। यहाँ पे देखिए दोनों के दोनों जीरो जीरो ऑप्शन आ रहे हैं। पेमेंट आपको यहाँ पे याद रखना है, नहीं लेना है, यहाँ जीरो जीरो लिखा है। अगर यहाँ पे पेमेंट लिखा है तभी लेना है। अब इसके बाद हम कंफर्म करेंगे। कंफर्म करने के बाद यहाँ पे ओ टी पी मांगेगा कि भैया आप रियल में उसी कस्टमर को दे रहे हो या नहीं दे रहे हो। तो उस कस्टमर से सिंपली ओ टी पी के लिए पूछना है। तो ओ टी पी अगर उस कस्टमर को नहीं निकालना आता है तो भी आप यहाँ से देख के देख सकते हो कैसे निकालना है। यहाँ पे जैसे फ्लिपकार्ट ऐप खोल के my order में जाएंगे और डिटेल पे, ऑर्डर डिटेल पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे ओ टी पी दिखता है। तो उस बंदे से बता के या फिर ओ टी पी लेना है, ओ टी पी यहाँ पे एंटर कर दोगे तो नीचे कंफर्म का ऑप्शन आ जाएगा और उसके बाद कंफर्म करके और वहाँ से ऑर्डर उसको डिलीवर कर देना है।
तो चलिए आइए अब हम ऑप्शंस के बारे में बात कर लेते हैं। जहाँ पे यहाँ ऊपर रन सीट लिखा हुआ है ब्लू लाइन पे, उसी के बगल में आप यहाँ पे तीन लाइन देख सकते हैं। आप जैसे ही उसके ऊपर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर run sheet, cash deposit, summary जितने भी ऑप्शंस होते हैं सारे देखने को मिल जाएंगे। रन सीट वाला मैंने आपको शो कर दिया है। आप जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो रन रन सीट था, स्टार्टिंग का जो इंटरफेस होता है एप्लीकेशन का, वो देखने को यहाँ पे मिलता है, जहाँ पे ऑर्डर की डिटेल और कैश कलेक्शन ये सब शो करता है। इसके बाद आता है आपका कैश डिपॉजिट का ऑप्शन। यहाँ पे आप क्लिक करके कैश डिपॉजिट के बारे में देख सकते हैं। तीसरा ऑप्शन आता है यहाँ पे आपका समरी का। आप जैसे ही समरी के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जितना भी ऑर्डर था, कितना पेंडिंग था, कितना कंप्लीट हुआ है और उसी के साथ में कितना आपका कैश कलेक्ट हुआ है और कैसे कलेक्ट हुआ है। आपने कैश लिया है, डिजिटल पेमेंट लिया है या पोज मशीन से लिया है या एम स्वाइप करवाया है या किसी ने वेब पे से किया है, ठीक है। तो यहाँ पे सारी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी, ताकि आपको कैश के कैलकुलेशन में भी यहाँ से आसानी पड़ जाएगी अगर आप यहाँ से देख लेते हैं तो। इसके बाद में यहाँ पे ऑप्शन आता है आपका रिपोर्ट इशू का। अगर कोई रिपोर्ट इशू करनी है आपको तो यहाँ से रिपोर्ट इशू कर सकते हैं। इसी के साथ में यहाँ पे एक लैंग्वेज का ऑप्शन दिया हुआ नीचे, अगर आपको इंग्लिश लैंग्वेज नहीं आती, आप कोई और लैंग्वेज में यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ से लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद सपोर्ट का ऑप्शन है, अगर आपको सपोर्ट लेना है किसी ऑर्डर के ऊपर तो यहाँ पे सपोर्ट पर क्लिक करके सपोर्ट ले सकते हैं। और सबसे नीचे आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे लॉगआउट का ऑप्शन दिया हुआ है और सबसे ऊपर ये जो ब्लू वाली पट्टी दिख रही है आपको, इसके ऊपर आपका नाम और फोटो होगा। आप अगर इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपको आपका आईडी शो करेगा। यहाँ पे जैसे आपका फ़ोटो लगा है तो फ़ोटो भी दिखाएगा, आपका नेम दिखाएगा, प्लस में आपका मोबाइल नंबर और आपकी क्या आईडी है, आप जहाँ काम कर रहे हो उसका आईडी नंबर यहाँ पे शो करेगा। तो दोस्तों ये था Fieldx App के बारे में, कैसे आपको डिलीवरी करनी है और इसमें क्या क्या ऑप्शंस होते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा। हम लाइव डिलीवरी की वीडियो बहुत जल्द अपलोड करने वाले हैं, उस वीडियो को भी आप देखेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी, क्या क्या गलती आपको करनी नहीं चाहिए डिलीवरी के समय और क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो बने रहिए हमारे साथ। अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी के साथ में हम zomato की भी वीडियो डालते हैं, ठीक है, कैसे उसमें काम करना है तो उसमें भी आपको हेल्प मिलेगा। आप दोनों का कंपैरिजन भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।